नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel SARSWAT JI EDUCATION में। जी हाँ दोस्तों, आज reet 2015 का साइकोलॉजी का पेपर आप लोगों के बीच में लेकर आए हैं, जिसमें आज हम reet 2015 के पेपर में प्रश्न आए थे उनको देखेंगे। शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, मेरडिथ के अध्ययन के आधार पर कहा जा सकता है कि सामान्य रूप से उन परिवारों के बालक खालिस्तान होते हैं जो सामाजिक स्तर से ऊंचे होते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा अधिक स्वस्थ एवं विकसित। इसका बी वाला उत्तर सही है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, केटल द्वारा विश्लेषित किए गए व्यक्तित्व शील गुणों की संख्या कितनी है? केटल द्वारा पूछा गया, केटल के द्वारा। तो इसका उत्तर होगा, केटल ने शील गुण बताए 16, तो इसका सी वाला उत्तर सही है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, मुर्रे ने एक परीक्षण की रचना करके इतिहास रच दिया, वह क्या है? तो इसका उत्तर होगा विषय आत्मबोध, आत्मबोधन परीक्षण, थीमेटिक, ये आप पढ़ लेना। अगले प्रश्न की बात करते हैं, व्यावहारिक बुद्धि को कहा जा सकता है। व्यावहारिक बुद्धि को कहा जा सकता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा मूर्त बुद्धि। व्यावहारिक बुद्धि को कहते हैं मूर्त बुद्धि। अगला प्रश्न है, बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के कारकों की संख्या है। बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के कारकों की संख्या 120 है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, परिवेश की वस्तु जिसे प्राणी प्राप्त करने का प्रयास करता है कही जाती है, तो उसे प्रेरक कहते हैं। प्रश्न संख्या 7 की बात करें, व्यक्तिगत भेद में हम पाते हैं विचलनशीलता, प्रतिमानता, और इसका उत्तर हो जाएगा दोनों ही, ए और बी दोनों। व्यक्तिगत भेद में हम इन दोनों को पाते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, निम्न में से कौन सा तनाव को कम करने का अप्रत्यक्ष ढंग है? क्या पूछा है? अप्रत्यक्ष ढंग, तो इसका उत्तर हो जाएगा उदात्तीकरण। इसका उत्तर है उदात्तीकरण सही।
अगले प्रश्न की बात करते हैं, निम्न में से कौन सी डिसलेक्सिया की विशेषता नहीं है? तो इसका उत्तर होगा सीधे या उल्टे हाथ के प्रयोग के संबंध में निश्चय। सीधे या उल्टे हाथ के प्रयोग के संबंध में निश्चय, ये इसका उत्तर सही है। यह डिसलेक्सिया की विशेषता नहीं है। प्रश्न संख्या 10, सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है। तो इसका उत्तर हो जाएगा शीघ्र सीखता है सशक्त अभिप्रेरणा से। अगले प्रश्न की बात करें, हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए, यानी हस्तशिल्प की शिक्षा किसको दी जानी चाहिए? तो इसका उत्तर हो जाएगा मंदबुद्धि बालकों को। मंदबुद्धि बालकों को हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए। अगले प्रश्न की बात कर रहे हैं 12 की, छात्रों में चोरी करने की आदत को कैसे दूर किया जा सकता है? तो इसका उत्तर होगा उदाहरण देकर। कई मित्र इसी प्रश्न को करके आए थे, बालकों को पारितोषिक देकर, ऐसा नहीं करना चाहिए, उदाहरण देकर। अगले प्रश्न की बात करें, प्रतिभावन बालकों की पहचान करने के लिए हमें सबसे अधिक महत्व किस पर देना चाहिए? तो इसका उत्तर होगा वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के परिणामों को देना चाहिए। प्रतिभावान बालकों की पहचान करने के लिए वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के परिणामों को अधिक महत्व देना चाहिए। अगले प्रश्न की बात करें, उपलब्धि परीक्षण दिए जा सकते हैं। तो मित्रों इस प्रश्न को इसमें बोनस नंबर दिया गया था। तो अगले प्रश्न की बात करते हैं, बालकों का मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2019 सॉरी 2009 देश में कब लागू हुआ? तो इसका उत्तर होगा 1 अप्रैल 2010। 1 अप्रैल 2010 से मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार लागू हो गया था। अगले प्रश्न की बात करें, एनसीएफ 2005 में कला शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का उद्देश्य है सांस्कृतिक विरासत की प्रशंसा करना, छात्रों की व्यक्तिगत और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना। इसका उत्तर हो जाएगा दोनों ए और बी दोनों सही है इसका उत्तर। प्रश्न संख्या सत्रह, जब बालक की परीक्षा द्वारा मापी हुई योग्यता के सही मूल्यांकन में स्थायित्व होता है तब उस परीक्षा को क्या कहते हैं? तो उस परीक्षा को विश्वसनीयता कहते हैं। अगले प्रश्न की बात करूं, मापन में सॉरी में मापन की भूमिका सब सीखी हुई कुशलताओं में निष्पादन का एक संपूर्ण अवलोकन देती है। किसमें? इसका उत्तर होगा योगात्मक। तो अब लाइन कैसे बनेगी? योगात्मक मूल्यांकन में मापन की भूमिका सब सीखी हुई कौशलताओं में निष्पादन का एक संपूर्ण अवलोकन देती है, योगात्मक मूल्यांकन। अगले प्रश्न की बात करें, अनुसंधान जो सामाजिक समस्या से संबंधित होता है तथा विद्यालय की जनशक्ति द्वारा विद्यालय में क्रियाकलापों के सुधार हेतु संचालित किया जाता है उसे कहल वो क्या कहलाता है? तो इसका उत्तर होगा क्रियात्मक अनुसंधान। अगले प्रश्न की बात करें, शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। शैशवावस्था की विशेषता इनमें से कौन सी नहीं है? नैतिकता का होना, ये शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। अगले प्रश्न की बात करें, गामक विकास से हमारा तात्पर्य मांसपेशियों के विकास से तथा पैरों के उचित क्या उपयोग, इसका होगा शक्ति और गति। इसका उत्तर हो जाएगा शक्ति और गति। अगले प्रश्न की बात करें, बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा जाता है, ये परिभाषा किसने दी है? तो ये परिभाषा क्रो एंड क्रो ने दी है। काफी बढ़िया परिभाषा है। प्रश्न संख्या तेईस, इस अवस्था को मिथ्या परिपक्वता का समय भी कहा जाता है। किसको? मिथ्या परिपक्वता का समय है बाल्यावस्था। बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता अवस्था कहा जाता है। प्रश्न संख्या चौबीस, मनुष्य जीवन का आरंभ मूलतः घटित है। तो इसका उत्तर होगा केवल एक कोष।
प्रश्न संख्या 25, परिपक्वता इत्यादि से व्यवहार में उत्पन्न परिवर्तन को भी अधिगम कहा जाता है। प्रश्न एक बार और देखिए, परिपक्वता इत्यादि से व्यवहार में उत्पन्न परिवर्तन को भी अधिगम कहा जाता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा नहीं। अगले प्रश्न की बात करें, चिंतन क्या है? चिंतन क्या है? What is thinking? तो इसका उत्तर होगा प्रतीकों का प्रयोग। आप किसी प्रतीक के बारे में सोच रहे हैं, चिंतन कर रहे हैं, वही चिंतन है। अगले प्रश्न की बात करें, अप्रत्यक्ष पथ समस्याओं का उपयोग किस श्रेणी के प्रयोज्यों के लिए किया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा प्रौढ़। प्रौढ़ों के लिए ये प्रयोग किया जाता है। देख लीजिए प्रश्न वापिस। और प्रश्न संख्या 28 की बात करें, समस्या के अचानक समाधान की वकालत करने वाले सिद्धांत का नाम है। अचानक समस्या का समाधान करना है तो इसको कहते हैं सूझ का सिद्धांत। और प्रश्न संख्या 29, संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी है, यह कथन। संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी है, यह कथन मानसिक विकास है। पहला इसका उत्तर सही है। और अंतिम प्रश्न की बात करें, निम्न में से कौन सीखने के सही स्तर है? सीखने के सही स्तर है, तो इसका उत्तर होगा तीसरा, तथ्य, सूचना, ज्ञान प्राप्त करना, बोध और प्रज्ञान। जी हाँ मित्रों, आज के पेपर में बस इतना ही। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो में बने रहिए, चैनल पर बने रहिए, नई नई जानकारी आप लोगों को दी जाएगी। धन्यवाद। अगर रीट की आप तैयारी कर रहे हैं 2020 की तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी दी जाएगी। धन्यवाद।